अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे family में अरबी कैसे बोलते हैं। तो पहले सीखेंगे मामा, बाबा यानी माँ बाप को अरबी में क्या बोलते हैं, इसके बाद में कैसे बात करते हैं। शुरू करते हैं पिता। पिता को बोलते हैं बाबा। अपने सगे पिता को बोलेंगे अबूत, अबूत या फिर इबा। इबा यानी अपना सगा बाप। माता को बोलते हैं मामा। मामा यानी माँ। अगर बोलना मेरी माँ, इसको बोलेंगे उम्मी। उम्मी यानी मेरी माँ। शौहर, शौहर को पति को बोलते हैं जौज। जौज यानी शौहर। बीबी पत्नी, पत्नी को बोलते हैं जौजुतुल। जौजुतुल या फिर जौजा। जौजा यानी पत्नी। भाई, भाई को बोलते हैं अखू। अखू, अखू यानी भाई। बहन, बहन को बोलते हैं उठती। उठती, उठती यानी बहन। बहन का पति जिसे बहनवई और जीजा कहते हैं, बोलेंगे जौज उठती। जौज उठती, जौज उठती यानी बहनवई। चाचा, फूफा, इसको बोलेंगे अम्मी। अम्मी, अम्मी यानी चाचा, अम्मी यानी फूफा। चाची, चाची को बोलते हैं अम्मती। अम्मती यानी चाची, या फिर बोलेंगे अम्मतुन। अम्मतुन, अम्मतुन यानी चाची, दोनों तरह से बोलते हैं। मामा, मामा को बोलते हैं खालून। खालून यानी मामा। मामी, मामी को कहेंगे जौजतुल खाली। जौजतुल खाली यानी मामी। भांजा, भांजा को बोलते हैं इब्नुल उख्ती। इब्नुल उख्ती यानी भांजा। भांजी, भांजी को बोलते हैं बिनतुल उख्ती। बिनतुल उख्ती का मतलब है बहन की लड़की। पोता, पोता को बोलते हैं हफीदुन। हफीदुन, हफीदुन यानी पोता।
पोती, पोती को बोलते हैं हफीदतुन, हफीदतुन, हफीदतुन यानी पोती। बीबी का भाई, पत्नी का भाई जिसे साला कहते हैं, इसको बोलेंगे अखेज ज्योति, अखेज ज्योति या फिर या फिर बोलेंगे उखू जौज, उखू जौज यानी बीबी का भाई। साली, साली को बोलते हैं उठती जौजती, उठती जौजती यानी बीबी की बहन। ससुर, ससुर को बोलते हैं हामुन, हामुन यानी ससुर। सास, सास को बोलते हैं हमातू, हमातू, हमातू का मतलब है सास। आदमी, आदमी को बोलते हैं नफ़र, नफ़र या फिर बोलेंगे रज्जाल, रज्जाल यानी मर्द आदमी, नफ़र यानी आदमी। एक जगह पे बहुत आदमी हैं, हम कहते हैं ना बहुत सारे आदमी हैं, इसको बोलेंगे नफ़र फ़ी वाजिद, नफ़र फ़ी वाजिद यानी बहुत सारे आदमी हैं। औरत, औरत को बोलते हैं होरमा, होरमा, होरमा यानी औरत। लड़का, लड़का को बोलते हैं वलद, वलद, वलद यानी लड़का। लड़की, लड़की को बोलेंगे बिंत, बिंत यानी अपनी लड़की। ये बोलना है लड़कियाँ, इसको बोलेंगे बिनैया, बिनैया, बिनैया यानी लड़कियाँ। बच्चे, बहुत सारे बच्चे हैं, इसको बोलेंगे बजूरा, बजूरा यानी बच्चे। बाबा, जो पिता के पिता होते हैं, बाप के बाप, उनको बोलते हैं जद्दा, जद्दा यानी बाबा। दादी, जो बा पिता के माँ, इसको बोलते हैं जिद्दी, जद्दी, जद्दी यानी दादी।
उम्र, कितनी उम्र है, उम्र को बोलेंगे सेम उम्र, उम्र यानी सेम। मेरा दिल, इसको बोलेंगे या गलबी, या गलबी यानी मेरा दिल। मेरी जान, इसको बोलेंगे या हयाती, या हयाती यानी मेरी जान। मोहब्बत, मोहब्बत को बोलते हैं हेबिक, हेबिक, हेबिक यानी मोहब्बत। चुम्मा, चुम्मा को बोलते हैं बोसा, बोसा, बोसा यानी चुम्मा। मेरे प्यारे, इसको बोलेंगे या हबीबी, या हबीबी यानी मेरे प्यारे। मेरी आँखें, या आयुनी, या आयुनी यानी मेरी आँखें। मुबारक, किसी को मुबारकबाद देना हो तो बोलेंगे मबरूक, मबरूक, मबरूक यानी मुबारकबाद। शुक्रिया, शुक्रन, शुक्रन, शुक्रन का मतलब है शुक्रिया, थैंक यू। जवानी, जवानी को बोलते हैं सबाब, सबाब, सबाब यानी जवानी। बोलो, बोलते ना बोलो, इसको बोलेंगे गुल, गुल, गुल का मतलब है बोलो। अगर बोलना है बात करो या बताओ, इसको बोलेंगे कलाम, कलाम या फिर कलम, कलम यानी बताओ, कलाम यानी बात करो, गुल यानी बोलो। अगर बोलना है चुप रहो, इसको बोलेंगे इस्कित, इस्कित का मतलब है चुप रहना। आधा, आधा को बोलते हैं नुस, नुस, नुस का मतलब है आधा।
दोगे, अति, अति यानी दोगे। दिक्कत, परेशानी, इसको बोलते हैं मुश्किल, मुश्किल यानी दिक्कत। दिमाग, मुख, मुख, मुख का मतलब है दिमाग। साथ में, माक, माक आगे बोलना है तुम्हारे साथ में है। फी माक, फी माक यानी साथ में है। साथ साथ, सवा सवा, सवा सवा, साथ साथ जाना, रोह सवा सवा, साथ साथ करना, सवा सवा सवी, इस तरह बोलेंगे। रखना, रकिब, रकिब, रकिब का मतलब होता है रखना। आऊँगा, एजिट, एजिट, एजिट यानी मैं आऊँगा। तुम जाओगे, इंते रोहो, इंते रोहो यानी तुम जाओगे। इंते यानी तुम, रोह यानी जाओगे। आज, इलियोम, इल योम, इलियोम का मतलब है आज। आज वहाँ चलना है। इलियोम रोहो मिन्नाक, इलियोम रोहो मिन्नाक यानी आज वहाँ चलना है। बारिश या बरसात, इसको बोलेंगे मतर, मतर यानी बरसात। आज बारिश हो रहा है। इलियोम फी मतर, इलियोम फी मतर यानी आज बारिश है। रात में जाना, रोह बिल्लेल, रोहो बिल्लेल यानी रात में जाना। एक बार, मर्रा वाहिद, मर्रा वाहिद यानी एक बार। आखिरी बार, इसको बोलेंगे आखिर मर्रा, आखिर मर्रा, आखिर यानी आखिरी, मर्रा यानी बार, आखिर मर्रा आखिरी बार। समझ गए? फहमती, फहमती, फहमती का मतलब है समझ गए। फहम यानी समझ, गए यानी।